नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, आज फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा लखनऊ में आयोजित समारोह में संविदा कर्मियों के लिए बड़ी सौगात जारी कर दी है। दोस्तों, जैसे कि हमने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि मुख्यमंत्री जी द्वारा लखनऊ में आयोजन किया जा रहा है, जिसमें मानदेय कर्मियों के लिए मानदेय बढ़ाया जा सकता है। तो दोस्तों, यहाँ पर किस मानदेय में कितनी बढ़ोतरी की गई है, मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों, यहाँ पर मानदेय में तो बढ़ोतरी हुई है, लेकिन और भी कई यहाँ पर बड़े लाभ दिए गए हैं, जिसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, मानदेय कर्मियों को एक साल में पाँच लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा भी दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी संपूर्ण देता हूँ कि किस प्रकार से यहाँ पर घोषणा की गई है और क्या-क्या लाभ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा दिए गए हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन करूंगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों, तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा विभाग में कार्य करने वाले रसोइयों के लिए बड़ी खुशखबरी जारी हो चुकी है। राज्य सरकार ने इनके मानदेय में पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी कर दी है। साथ ही दोस्तों, इस बात का ऐलान राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रसोइयों और अनुदेशकों से अनुदेशकों से जुड़े एक कार्यक्रम में किया है। जैसे कि हमने आपको बताया था दोस्तों कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा राजधानी में समारोह में बड़ा ऐलान होने जा रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पर ऐलान हो चुका है और मानदेय कर्मियों को दोस्तों बड़ा तोहफा यहाँ पर चुनाव से पहले ही दे दिया गया है। दोस्तों, इसके अलावा मुख्यमंत्री ने अंशकालिक अनुदेशकों के मानदेय में भी दो हजार रुपये की बढ़ोतरी करने की घोषणा कर दी है। दोस्तों, यहाँ पर आपको कितनी बढ़ोतरी और कब यह बढ़ाकर दी जाएगी, यानी कि दोस्तों बढ़ोतरी तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, लेकिन यह बढ़ोतरी आपको कब मिलेगी, कब से आपके अकाउंट में ट्रांसफर होगी, मैं आपको उसके बारे में भी जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। वहीं दोस्तों, बताया गया है कि इससे पहले राज्य सरकार ने दो हज़ार उन्नीस में रसोइयों के मानदेय में बढ़ोतरी की थी। यह दोस्तों दो हज़ार उन्नीस में बढ़ोतरी की गई थी रसोइयों के मानदेय में, लेकिन दो हज़ार बाईस से पहले ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा अंशकालिक अनुदेश को रसोइयों और बेसिक जो शिक्षक हैं, जो रसोइया हैं, उनके लिए बड़ी घोषणा यहाँ पर कर दी है। वहीं दोस्तों आगे जानकारी दी गई है किसके लिए कितनी बढ़ोतरी की गई है। दोस्तों मैं आपको वह भी दिन बताने वाला हूं और साल में क्या-क्या लाभ उनको अब दिए जाएंगे वह भी मुख्यमंत्री द्वारा घोषणा कर दी गई है। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर सही और सटीक जानकारी सही समय पर दी जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि रसोइयों को साल में दो साड़ी भी मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, खबर के मुताबिक बेसिक शिक्षा विभाग में कार्य करने वाली रसोइयों को पाँच लाख रुपए के स्वास्थ्य बीमा कवर दायरे में भी लाया गया है, यानी कि एक साल में उनको स्वास्थ्य बीमा भी पाँच लाख रुपए तक का दिया जाएगा। दोस्तों सभी रसोइयों का बैंक अकाउंट खोला जाएगा, यानी दोस्तों यह सीधा पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा और इस अकाउंट को स्वास्थ्य बीमा से जोड़ा जाएगा। दोस्तों अगर यहाँ पर या यहाँ पर रसोइयों की या फिर अनुदेशकों की दुर्घटना हो जाती है तो उनको पाँच लाख रुपए तक का बीमा दिया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों स्वास्थ्य बीमा, यानी कि अगर कोई बीमार हो जाता है या फिर कोई गंभीर बीमारी हो जाती है तो उसके लिए भी यहाँ पर बड़ा लाभ दिया गया है। एक साल में आपको पाँच लाख रुपए तक का इलाज भी फ्री दिया जाएगा। वहीं दोस्तों इस अकाउंट को स्वास्थ्य बीमा से जोड़ा जाएगा और इतना ही नहीं बल्कि बेसिक शिक्षा की तरफ से सभी रसोइयों को साल में दो साड़ी भी दी जाएगी, यानी कि पाँच लाख रुपए तो आपको यहाँ पर मिलने वाले ही हैं, लेकिन ऊपर से दो साड़ी भी आपको यहाँ पर दी जाएगी। साथ ही दोस्तों एप्रन और हेड कैप की राशि सीधे इनके बैंक खाते में भेजी जाएगी, यानी कि जो अब आपको राशि दी जाएगी वह सीधे सीधे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर सरकार द्वारा की जाएगी। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई विभागों में कई पॉजिटिव बदलाव भी हुए हैं। अब वह पॉजिटिव बदलाव क्या है वह भी आप यहाँ पर देख लीजिए। दोस्तों सीएम ने कहा है कि पिछले साढ़े चार सालों में बेसिक शिक्षा सहित कई विभागों में कई पॉजिटिव बदलाव भी हुए हैं। देश और दुनिया की प्रदेश के प्रति जो नकारात्मक धारणाएं थी उन्हें हम बदलने में सफल हुए हैं। दोस्तों मुख्यमंत्री द्वारा जो घोषणा हुई है और ऐलान में कहा गया है कि जो पॉजिटिव बदलाव हैं और जो देश भर में दुनिया भर में प्रदेश के प्रति नकारात्मक धारणाएं बनी हुई थी, निगेटिव सोच रहे थे, उन सभी को यहाँ पर मात देते हुए दोस्तों नियमों में बड़ा बदलाव किया गया है और जो मानदेय कर्मी हैं उनके लिए बड़ी घोषणा यहाँ पर की गई है। वहीं दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब सभी लोग अपनी अपनी जिम्मेवारियों को समझते हैं तब सरकार को सफलता हासिल होती है। दोस्तों मुख्यमंत्री द्वारा यहाँ पर जोर शोर से मानदेय में बढ़ोतरी भी की गई है और पाँच लाख रुपए तक का आपको एक साल में स्वास्थ्य बीमा कवर भी दिया जाएगा। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि रसोइयों के नवीनीकरण के समय नहीं होगा अन्याय। अब दोस्तों यहाँ पर क्या बताया गया है और क्या यहाँ पर महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है वह भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। दोस्तों साथ ही कहा गया है कि रसोइयों के नवीनीकरण के समय किसी तरह का अन्याय नहीं होना चाहिए, मान मनमापन नहीं होना चाहिए। यानी कि दोस्तों किसी भी तरह से यहाँ पर रसोइयों पर, अनुदेशकों पर अन्याय नहीं होना चाहिए, उनकी पेमेंट नहीं रुकेगी, उनको सही समय पर जो उनका पेमेंट है, जो लाभ है, वह मिलता रहेगा। अगर कोई रसोइयाँ अच्छा काम करती है तो उनको आगे मौका देने का काम होना चाहिए। यानी दोस्तों यहाँ पर जो भी रसोइयाँ हैं और अपना कर्तव्य अच्छे से निभाती हैं तो दोस्तों उनको आगे भी लाभ दिया जाएगा और उनको हो सकता है कि प्रमोशन भी आगे मिल जाए। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि नई बढ़ोतरी के बाद रसोइयों का मानदेय अब दो हजार रुपये हो जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि अनुदेशकालिक अनुदेशकों को अभी तक हम लोग सात हजार रुपये प्रति माह देते रहे हैं, लेकिन अब इनको मानदेय में और दो हजार रुपये, यानी कि यहाँ पर बताया गया है कि दो हजार रुपये का यहाँ पर बढ़ोतरी की गई है। दोस्तों आप यहाँ पर देख ही रहे हैं, सात हजार रुपये यहाँ पर पहले दिए जाते थे और हाल ही में दो हजार रुपये की और बढ़ोतरी कर दी गई है, यानी कि अब यहाँ पर नौ हजार रुपये इनको सीधे बैंक अकाउंट में दिए जाएंगे। वहीं दोस्तों अब सरकार द्वारा इनको बड़ा लाभ दे दिया गया है। जो अनुदेशक और जो रसोइया थी काफ़ी लंबे समय से धरना प्रदर्शन कर रही थी, उनकी अपनी मानदेय को लेकर, अपनी मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन चल रहा था, तो मुख्यमंत्री द्वारा अब उनको बड़ी सौगात दे दी गई है, बड़ा यहाँ पर तोहफा दे दिया गया है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि दोस्तों नए साल पर सरकार द्वारा यहाँ पर बड़ा एक गिफ्ट दिया गया है, जिससे कि सभी मानदेय कर्मियों के मानदेय में बढ़ोतरी हो चुकी है। सही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जो मानदेय में बढ़ोतरी हुई है वह आपको 2022 में, यानी कि जनवरी 2022 में ही आपको बढ़ोतरी कर आपके अकाउंट में यह मानदेय मिलने जा रहा है। दोस्तों यहाँ पर आपको संविदा कर्मी जो हैं, रसोइयाँ और अनुदेशकों के लिए यहाँ पर बड़ा तोहफा है। अगर आप किसी अदर महकमे से हैं, अदर विभाग से हैं, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर दीजिएगा। दोस्तों आपके लिए यहाँ पर क्या घोषणा हुई है उसके बारे में भी प्रॉपर जानकारी आपको दे दी जाएगी। कोई भी सवाल है दोस्तों सीधा कमेंट बॉक्स में जाकर सवाल कर सकते हैं, आपके प्रत्येक सवाल का जवाब दिया जाएगा।
निवेदन यह करूंगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत। इस चैनल के माध्यम से आपको दोस्तों सही समय पर सही सटीक जानकारी मिलती रहेगी, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा।